हम सबको पता है कि ब्यूटी का दूसरा नाम cleopatra है। सागर जैसी सुंदर आईज वाली cleopatra को इतिहासकारों ने भी कभी उसे ब्यूटीफुल नहीं बोला। इवन shakespeare ने भी उनकी बुक antony एंड cleopatra में cleopatra को ब्यूटीफुल नहीं कहा। लेकिन सभी को जब भी cleopatra का नाम आता था, वो ब्यूटी cleopatra ही याद आती थी। फिजिकली वो उतनी ब्यूटीफुल नहीं, लेकिन इंटेलिजेंट होने के कारण cleopatra अपने आप को ब्यूटीफुल फील करती थी। मेल को वश में करने का उसमें टैलेंट था, इसीलिए भी लोग उसे ब्यूटीफुल कहते थे। cleopatra ने अपने जीवन में तीन लोगों से मैरिज की। पहली बार वो 14 इयर्स की थी। लियो इतनी डेर थी कि तब इजिप्ट को रूल करने के लिए अपने ही ब्रदर जो सिर्फ 10 इयर्स का था उससे मैरिज की, क्योंकि इजिप्ट को कोई और रूल नहीं करना चाहिए। हम बोल सकते हैं कि वो ब्यूटीफुल से ज़्यादा डेयर थी। cleopatra ने सेकंड मैरिज अपनी 21 इयर्स की एज में 52 इयर्स के जूलियस सीजर से की, जो रोम का किंग था। cleopatra का ब्रदर जो उसका फर्स्ट हस्बैंड था, जिसने उसे इजिप्ट छोड़ने के लिए बोला, क्योंकि उसे ही इजिप्ट को रूल करना था। इसीलिए cleopatra ने खुद को कारपेट में रैप किया और पार्सल जैसे रोम किंग को भेजा। जब उस स्पेशल कारपेट को रोम किंग ने अनरैप करके देखा तो वो cleopatra की रोम पहुंचने की स्ट्रेटेजी और उसकी ब्यूटी से कुछ ज़्यादा ही प्रभावित हुआ और cleopatra से उसने मैरिज भी कर लिया। बाद में जूलियस सीजर ने cleopatra के ब्रदर यानी फर्स्ट हस्बैंड को मार दिया और cleopatra Egypt की फिर से क्वीन बन गई। बाद में cleopatra की antony, जो रोम के चीफ आर्मी ऑफिसर थे, उनसे मैरिज हुई। जो antony cleopatra से बेहद प्यार करते थे, उन्होंने ये भी कहा था कि let Rome in Tiber melt and the wide arch of the ranged empire fall, here is my space. चाहे रोम पिघल कर टिबर रिवर में बह जाए, चाहे रोम का एम्पायर गिर जाए, मेरी मंजिल सिर्फ cleopatra है। cleopatra हमेशा अपनी ब्यूटी को मेंटेन करने की कोशिश करती थी और उन दिनों उसके लिए उन्होंने परफ्यूम, कॉस्मेटिक और केमिकल्स की इंडस्ट्रीज का इस्टेब्लिशमेंट भी किया था। cleopatra daily hundreds of donkeys के मिल्क से नहाती थी। In an average 60% of Egypt treasury cleopatra की ब्यूटी में खर्च होती थी और बाकी बचा इजिप्ट के डेवलपमेंट के काम में आता था। लेकिन उनकी डेथ भी एक मिस्ट्री है, एक रहस्य है।
कुछ लोगों का कहना है कि स्नेक से बाइट करा के उस पॉइजन को खाकर सुसाइड किया है। इसका रीजन ये भी हो सकता है कि एंटनी की डेथ होने से जूलियस सीजर इजिप्ट पर कब्जा कर लेगा और वो क्वीन भी ना रहे। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि इतनी ब्यूटीफुल cleopatra एक पॉइजन स्नेक से बाइट करा के सुसाइड नहीं कर सकती। वो नहीं चाहेगी कि स्नेक के पॉइजन से उनकी बॉडी खराब हो। इजिप्ट के कस्टम के हिसाब से डेड बॉडीज को प्रिजर्व किया जाता है, जिनको ममीज कहते हैं, लेकिन cleopatra की ममीज अभी तक नहीं मिल पाई। चलो जल्द ही मिलते हैं नए वीडियो के साथ Global Encyclopedia में।